Good morning dear students. NCERT class 10th का जो सॉल्यूशन चल रहा है उसमें अपन आज एक्सरसाइज 2.2 जो चैप्टर नंबर 2 Polynomial चल रहा है उसकी एक्सरसाइज 2.2 देख रहे हैं। पहला क्वेश्चन इसमें है, find the zeros of poly, uh, find the zeros of following quadratic polynomial and verify the relationship between the zeros and the coefficient. My dear students, अभी तक अपन ने जीरोस नंबर सिस्टम में देखे class 9th में, ठीक है, Polynomial के जीरोस कैसे फाइंड आउट करते हैं ये इस क्वेश्चन नंबर 1 में अपने को देखना है। क्वेश्चन नंबर 1 में जैसे पहला क्वेश्चन है, डायरेक्ट उसको लेके समझे। पहला क्वेश्चन है x की power 2 minus two x minus eight, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप देखिएगा इस तरह के क्वेश्चन से कैसे डील करना है। सबसे पहले अपने को इस इक्वेशन को पुट करना है क्या, जीरो के equal, x square minus two x minus eight is equal to zero. फिर क्या करना है, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन की मिड टर्म को स्प्लिट करना है, जो अपन लास्ट class 9th में भी सीख चुके हो और लास्ट क्लास, आ, इस, आ, पहले वाले चैप्टर में भी कहीं ना कहीं अपन ने सीखा है। कैसे करते हैं, मिड टर्म को देखते हैं, जैसे टू एक्स है, इसको स्प्लिट करेंगे ऐसा कि लास्ट और फर्स्ट टर्म का प्रोडक्ट आए और एड या माइनस करने पर मिडल टर्म आए, ये ध्यान रखा जाता है। तो इसको जो है इस तरीके से मैं तोड़ता हूँ, minus four x plus two x minus eight. इससे क्या होगा, देखो 4 और 2 का इंटू करेंगे तो क्या आएगा माइनस एट, और माइनस फोर में से प्लस टू जाएगा तो माइनस का 2 बचेगा, जो कि मिडल टर्म है। अब क्या करेंगे, यहाँ से कॉमन निकालेंगे, x कॉमन निकाला तो यहाँ बचा x माइनस फोर, यहाँ से प्लस टू कॉमन आएगा तो यहाँ बचेगा x minus four, x minus four is equal to zero. आगे की टर्म में क्या होगा, दोनों टर्म में से my dear student x minus four common आ जाएगा, बचेगा कौन, x plus two is equal to zero, है ना। अब ये दोनों टर्म को अलग-अलग भी जीरो के इक्वल पुट कर सकते हैं, x minus four is equal to zero and x plus two is equal to zero, ठीक है। यहाँ से x की वैल्यू मेरे को मिल जाएगी 4 और यहाँ से x की वैल्यू मेरे को मिलेगी माइनस का 2।
तो ये जो फोर और टू मिले हैं ये क्या है? फोर और टू जो है ये इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के जीरोस है, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के जीरोस है, है ना। तो इन जीरोस को मैं एक नया नाम देता हूं, लेट इसको दे दिया मैंने पहले वाले को अल्फा, है ना, फोर, एंड इसको दे दिया मैंने बीटा, बीटा मतलब माइनस टू, ठीक है, अल्फा और टू, अल्फा और बीटा। नाउ अब क्या निकालना मेरे को, सम ऑफ द जीरोस। अब अगली स्टेप में निकाला जाता है sum of the zeros, sum of zeros, sum of zeros जो है वो मतलब ये अगर अल्फा और बीटा जीरो है तो इन दोनों का सम मतलब अल्फा प्लस बीटा। ओके, क्या हो जाएगा, अल्फा प्लस बीटा करेंगे तो आगे जो सॉल्यूशन आ जाएगा अल्फा प्लस बीटा करने पर, अल्फा की वैल्यू है फोर और बीटा की वैल्यू माइनस टू, मतलब आंसर आ गया मेरे को माइनस सॉरी प्लस का टू। क्लियर। सेकेंड जो निकालूंगा मैं, product of, product of zeros, product of zero, product of zero मतलब अल्फा इंटू बीटा, ठीक है। तो प्रोडक्ट ऑफ जीरो मतलब अल्फा इंटू बीटा मतलब फोर इंटू माइनस का टू is equal to minus का एट। क्लियर। तो ये अपन ने निकाला sum of zeros and product of zeros. My dear students, अब अपने को क्वेश्चन में आगे पूछा था verify the relationship between the zeros and the coefficient, है ना। अपने को रिलेशनशिप भी वेरीफाई करना है जीरोस और कोफिशिएंट के बीच में। नाउ वेरीफाई, है ना, यहाँ लिखो वेरीफाई, वेरिफिकेशन। ओके, वेरिफिकेशन का इक्वेशन क्या दिया अपने को, x का square minus two x minus eight. Verification करने के लिए इसको स्टैंडर्ड क्वाड्रेटिक इक्वेशन से क्या करना पड़ेगा, कंपेयर। कौन सी equation, x square plus b x plus c. Clear. यहाँ पर क्या होगा डियर स्टूडेंट्स, ए की वैल्यू अगर कंपैरिजन के थ्रू निकाले तो वन, बी की वैल्यू निकाले तो माइनस टू एंड सी की वैल्यू निकाले तो माइनस का एट। क्लियर। अब अपन जो फॉर्मूला है सम ऑफ जीरोस, है ना, उसको देखें तो sum of zeros, sum of zeros formula apply करके भी वैल्यू अपने को वही मिलना चाहिए। Alpha plus beta is equal to होता है माइनस बी अपॉन ए, ये फॉर्मूला ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पर यदि माइनस बी अपॉन ए की बात करूँ तो माइनस बी मतलब माइनस पहले से और बी की वैल्यू टू है, अपॉन में ए मतलब वन। आंसर कितना आ गया कुल मिला के माइनस माइनस प्लस का टू। चेक करा अपन ने और यहाँ पर देखा कि यहाँ पर भी कितना आंसर आया था, सम ऑफ जीरोस का टू, तो ये वेरीफाई हो गया। सेकेंड केस अपने को चेक करना है प्रोडक्ट ऑफ, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस मतलब अल्फा इंटू बीटा, ये होता है सी अपॉन में ए, ध्यान रहे सी की वैल्यू कितनी, माइनस का एट अपॉन में ए की वैल्यू वन, तो बराबर आंसर आ गया माइनस का एट। क्लियर। तो अपन ने क्या करा, इसको वेरीफाई करा डियर स्टूडेंट्स। ये क्वेश्चन जो है बेहद इंपॉर्टेंट है, आते रहते हैं आपको, है ना। ओके, नोट डाउन करना है नोट डाउन करिए, स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। तो इसमें दो चीजें ध्यान रखनी है आपको। पहले तो अल्फा प्लस बीटा सिंपली निकालना है, फिर आपको अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा का फॉर्मूला जो कि माइनस अल्फा प्लस बीटा होता है माइनस बी अपॉन ए और अल्फा इंटू बीटा होता है सी अपॉन में ए, ठीक है। चलिए सेकेंड पार्ट देखिए इसका। सेकेंड पार्ट दिया है फोर एस का square minus four S plus one, है ना। यहाँ पर जो वेरिएबल है वो किस फॉर्म में दिया है, एस के फॉर्म में दिया, कोई बात नहीं। सबसे पहले क्या करेंगे अपन, इसको जीरो के इक्वल पुट करेंगे। फोर एस का square minus four S plus one is equal to zero.
क्या करेंगे, मिड टर्म को स्प्लिट करेंगे। फोर इंटू वन का प्रोडक्ट चार, मिड टर्म को ऐसे तोड़े कि प्रोडक्ट चार आए और सम या माइनस करने पर क्या है, फोर आए। चलिए तोड़ते हैं, फोर एस का स्क्वायर माइनस, कैसे करेंगे, यदि इसको मैं two S minus two S कर दूं तो दो दूनी चार होता है प्लस का, और जोड़ने पर माइनस का फोर, तो ये हो जाएगा plus one is equal to zero. यहाँ से क्या करें, टू एस कॉमन निकाले तो यहाँ बचेगा एस माइनस वन, है ना। क्या कर दिया, टू एस कॉमन निकाल दिया तो यहाँ टू एस बचेगा dear, two S minus one. यहाँ से माइनस वन कॉमन निकालेंगे तो बचेगा two S minus one is equal to zero. ठीक है, दोनों में से अपन कॉमन निकालेंगे तो टू एस माइनस वन और यहाँ भी बचेगा two S minus one is equal to zero. Clear. अब क्या करेंगे, two S minus one is equal to zero put करेंगे और two S minus one is equal to zero put करेंगे तो यहाँ से एक एस की वैल्यू आएगी वन बाय टू और यहाँ से भी एक एस की वैल्यू आएगी वन बाय टू। कोई दिक्कत? क्या करते हैं अगली टर्म में, अगली टर्म में इनको जो है इसको मानते हैं अल्फा और इसको मानते हैं beta, one by two one by two. Clear. अब क्या करेंगे, सम ऑफ, हम निकालेंगे सम ऑफ आपके alpha beta means sum of zeros, है ना, क्योंकि ये जीरोस है ना, sum of zeros means alpha plus beta, मतलब एक बटे दो प्लस एक बटे दो, दोनों को जोड़ेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा डियर स्टूडेंट्स, एक। सेकेंड क्या निकालेंगे, product of zeros, product of zeros means alpha into beta, एक बटे दो इंटू एक बटे दो, आंसर आ जाएगा वन बाई फोर, आंसर आ जाएगा वन बाई फोर। ठीक है, नाउ वेरीफाई करेंगे।
वेरीफाई करके देखें कि फॉर्मूले से भी क्या सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस सेम आ रहे क्या। ठीक है, तो इसके लिए क्या करें, इक्वेशन लिखे। इक्वेशन दिए फोर एस का square minus four S plus one, इसका कंपैरिजन करें a x square plus b x plus c से। यहाँ से ए की वैल्यू फाइंड आउट करी तो फोर, बी की वैल्यू देखी तो माइनस का फोर एंड सी की वैल्यू देखी तो वन। ठीक है, फाइनली जो है आंसर निकाले तो सम ऑफ जीरोस का फॉर्मूला अप्लाई करें। Sum of zeros, sum of zeros मतलब अल्फा प्लस बीटा, ये होता है माइनस बी अपॉन में ए, माइनस बी, बी की वैल्यू है माइनस का फोर अपॉन में ए मतलब फोर, है ना, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, आंसर कितना आ जाएगा वन। ठीक है, सेकेंड जो है निकालना अपने को product of, product of zeros, product of zero means alpha into beta means c upon में ए फॉर्मूला होता है, एंड सी की वैल्यू यहाँ पर देखिए तो क्या है वन और ए की वैल्यू है फोर, तो आंसर हो गया अपना वन बाई फोर, आंसर हो गया अपना वन बाई फोर। तो माय डियर स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन नंबर दो है जो आपका पूरा कंप्लीट हो गया है ना। अपन ने उसको वेरीफाई भी कर लिया, उसके फैक्टर भी करे और अपन ने उसका सम भी निकाला और प्रोडक्ट भी निकाला उसके जीरोस का। जब एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन को मिड टर्म को स्प्लिट करते हैं तो दो वैल्यू मिलती है, उन्हीं को अपन क्या बोलते हैं Polynomial के केस में zeros of polynomial. Zeros of polynomial को अल्फा और बीटा से डिनोट करते हैं, फिर उसका सम और वेरिफिकेशन करते हैं। ये प्रोसेस है इन क्वेश्चंस को करने की, इन क्वेश्चन को करने की ये प्रोसेस है। ठीक है ना, चलिए और कुछ पार्ट है इसके। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर थर्ड दिया है, है ना, सिक्स एक्स का square minus three minus seven x ऐसे दिया है। ओके, क्या करेंगे, पहले इसको जीरो के इक्वल पुट करें, six x square seven x को मैं आगे लिख लेता हूँ, minus three is equal to zero.
क्या करूँगा मैं, मिड टर्म को दो भागों में स्प्लिट करूँगा। सिक्स एक्स स्क्वायर, यदि मैं इसको इस तरह से तोड़ू nine x plus two x, है ना, तो छः इंटू तीन कितना होता है, अट्ठारह होता है। वैसे ही नाइन इंटू टू अट्ठारह होता है और नाइन में से दो जाता है तो माइनस का सेवन बच भी जाता है, है ना, इक्वल टू जीरो। कॉमन कौन आएगा यहाँ दोनों टर्म में से, थ्री एक्स कॉमन निकाला तो यहाँ बचा दो x minus three plus one, again यहाँ आ जाएगा two x minus three is equal to zero. Common निकालेंगे दोनों में से तो टू एक्स माइनस थ्री, इधर बचेगा three x plus one is equal to zero. यहाँ से x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो टू एक्स माइनस थ्री को भी जीरो के इक्वल पुट करना पड़ेगा और three x plus three x plus one को भी जीरो के इक्वल पुट करना पड़ेगा। X की वैल्यू यहाँ से देखोगे डियर स्टूडेंट तो थ्री बाई टू मिलेगी, है ना, और यहाँ से x की वैल्यू मिलेगी मेरे को माइनस वन बाई थर्ड। कोई दिक्कत? ये क्या है आपके, ये जो मिले मेरे को, ये आपको मिले जीरोस। जीरोस को मैं मानता हूँ अल्फा थ्री बाई टू और बीटा बोले तो माइनस का वन बाई थ्री। ठीक है, आगे क्या करेंगे, सम ऑफ जीरोस, है ना, sum of zeros, sum of zeros मतलब अल्फा प्लस बीटा, दोनों को जोड़ देंगे तो थ्री बाई टू और यहाँ प्लस और ब्रैकेट में माइनस वन बाई थ्री लिख दीजिए। क्या होगा डियर स्टूडेंट, यहाँ से आ जाएगा थ्री एलसीएम, है ना, दो से तीन बार कट जाएगा और ये आ जाएगा फाइनली नाइन और यहाँ आ जाएगा टू, आंसर आ जाएगा यहाँ से seven by six, sum of zero. Second is product of zero की मैं बात करूं, product of zeros means alpha into beta, ठीक है, three by two into minus one by third, क्या होगा डियर, थर्ड से थर्ड कैंसिल, बचेगा केवल माइनस वन बाई टू। ये क्या जाएगा आपका प्रोडक्ट ऑफ जीरो। नाउ अब क्या करना है आपको, वेरीफाई करना पड़ेगा फॉर्मूलों से, ठीक है।
चलिए वेरीफाई करते हैं। तो इसको क्या करना पड़ेगा, कंपैरिजन करना पड़ेगा। Six x square minus seven x plus sorry minus three को कंपेयर करेंगे अपन ए एक्स का square plus b x plus c से। यहाँ ए की वैल्यू मिल जाएगी मेरे को सिक्स, बी की वैल्यू मिलेगी माइनस सेवन, ठीक है, एंड सी की वैल्यू जो है वो आ जाएगी माइनस का थ्री। डियर स्टूडेंट चेक करें, फॉर्मूला लगा है सम ऑफ, सम ऑफ जीरोस का। सम ऑफ जीरोस का फॉर्मूला मतलब अल्फा प्लस बीटा, ये होता है माइनस सी अपॉन में ए, माइनस सी अपॉन में माइनस ये रहा और सी मतलब सॉरी माइनस सी नहीं होता, ये माइनस बी अपॉन में है, है ना। तो माइनस बी की जगह माइनस सेवन पुटअप करा और ए की जगह आपका सिक्स, तो फाइनली जो आंसर आ जाएगा सेवन बाई सिक्स, जो कि पहले भी सम ऑफ जीरो निकाल चुके हैं अपन। सेकेंड निकालेंगे product of zero, product of zero है ना। तो प्रोडक्ट ऑफ जीरो का फॉर्मूला होता है alpha into beta, c upon में ए। सी की वैल्यू है यहाँ पर माइनस थ्री और ए की वैल्यू है सिक्स, कुल मिला के ये आ जाएगा माइनस का एक बटे दो। तो डियर स्टूडेंट्स ये अपन ने वेरीफाई करा, ठीक है, sum of zeros and sum of zeros and product of zeros. ये था क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड पार्ट, ये भी पूछा गया है एग्जाम्स में। इन क्वेश्चन जो मैं क्वेश्चन आपको करा रहा हूँ, ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं एग्जाम में आते हैं, है ना। बहुत अच्छा कंसेप्ट है इस क्वेश्चन में, इसलिए ये पूछे जाते हैं dear. Okay, question number four, four दिया है, four यू का स्क्वायर प्लस एट यू, और इसमें कांस्टेंट नहीं दिया डियर स्टूडेंट, बस दो टर्म दिए, कांस्टेंट नहीं दिया, इसका मतलब थर्ड टर्म जीरो होगी डेफिनेटली, है ना, वो जीरो मानना है, कांस्टेंट यदि नहीं दिया। चलिए पहली स्टेप क्या है, इसको जीरो के इक्वल पुट करना, फोर यू का square plus eight u is equal to zero. देखो इसको सॉल्व करने का तरीका ये भी हो सकता है, दो टर्म में से ही मैं क्या करूँ, फोर यू दोनों जगह से कॉमन आ रहा निकाल लेता हूँ, तो यहाँ बचता है केवल यू, यहाँ आठ यू है तो चार दूनी आठ, यहाँ बचता है दो और equal to zero. My dear student दोनों को अलग पुट करा, four u is equal to zero put कर देता हूँ और u plus two is equal to भी मैं क्या कर देता हूँ, जीरो पुट कर देता हूँ। यहाँ से u की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो, जीरो बाई फोर करूंगा तो, और यहाँ से u की वैल्यू आ जाएगी माइनस टू। ये जो दोनों मिले ये क्या है मेरे, ये जो है जीरोज है, जीरोज है मतलब पहला alpha is equal to zero and दूसरा beta is equal to minus का टू जीरो। क्या निकालेंगे dear student, sum of zeros है ना, सम ऑफ जीरो चेक करें। सम ऑफ जीरोज मतलब alpha plus beta, alpha plus beta मतलब जीरो प्लस मतलब माइनस का टू है, तो आंसर आ गया माइनस का टू। सेकेंड केस निकालू मैं प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस मतलब alpha into beta, alpha into beta करूँ तो जीरो में माइनस टू का इंटू करना पड़ेगा, फाइनली आंसर क्या आ जाएगा, जीरो। <coughs> क्लियर, आंसर क्या आ जाएगा, जीरो। ये तो अपन ने निकाल लिया ना, अब वेरीफाई कर लेते, चलिए वेरीफाई है ना, वेरीफाई करने के लिए इसको कंपैरिजन करना पड़ेगा किससे, आपकी स्टैंडर्ड इक्वेशन से। मतलब ये जो फोर यू का स्क्वायर है प्लस एट यू है, इसको मैं करूंगा ए एक्स का square plus b x plus c, तो यहाँ ए इज इक्वल टू हो जाएगा four, b is equal to आ जाएगा eight and c is equal to zero. कोई दिक्कत? फॉर्मूला पुटअप करता हूँ, sum of zeros, sum of zeros मतलब अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, माइनस बी अपॉन में ए, ठीक है, माइनस बी मतलब माइनस एट अपॉन में ए मतलब फोर, तो आंसर आ गया माइनस का टू। देखो सम ऑफ जीरोस ये आ चुका है पहले ही two, minus two. Now product of zero देख लीजिए, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस प्रोडक्ट ऑफ जीरो मतलब अल्फा इंटू बीटा। यदि अल्फा इंटू बीटा मतलब ये फॉर्मूला होता है सी अपॉन में सी की वैल्यू जीरो अपॉन में ये मतलब फोर, चार का जीरो में भाग देंगे तो जीरो, जो कि पहले भी आ चुका है। दिस इज वेरीफाई, ये क्या हो गया, वेरीफाई हो गया। तो ये क्वेश्चन नंबर जो वन चल रहा है उसका पार्ट नंबर फोर्थ भी अपना कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, नाउ अब आप लोग आ जाओ इसके पार्ट नंबर फिफ्थ पे। चलिए पार्ट नंबर फिफ्थ दिया डियर टी का स्क्वायर माइनस फिफ्टीन, ठीक है, बस इतना दिया है। तो स्टूडेंट इसको करने के दो तरीके हैं, या तो इसको मैं A square minus B square में भी कन्वर्ट कर सकता हूँ, है ना, या इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन की तरह भी सॉल्व कर सकता हूँ। बस यहाँ पर, यहाँ पर बी की वैल्यू क्या रहेगी, वो जीरो रहेगी, क्योंकि टी स्क्वायर वाला तो है टर्म है, लेकिन टी वाली टर्म नहीं है, तो टी वाली टर्म नहीं है, है ना। तो इसको मैं इजी तरीके एक तरीका बताता हूँ हम जिससे सॉल्व करें। इसको मैं लिख सकता हूँ ऐसा, टी का स्क्वायर माइनस फिफ्टीन को मैं लिख सकता हूँ रूट फिफ्टीन का स्क्वायर, दिक्कत इज इक्वल टू जीरो। भैया रूट फिफ्टीन का यदि मैं स्क्वायर करूंगा तो root fifteen into root fifteen कितना आता है, फिफ्टीन ही आता है। तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ। ऐसा लिखने से फायदा क्या मिलेगा मेरे को कि मैं यहाँ पर A square minus B square is equal to A plus B A minus B बहुत आसानी से लगा लूंगा, है ना। तो मेरे को मीड टर्म को जोड़ने तोड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी और मैं आसानी से इसके जीरोज निकाल लूंगा। चलिए यहाँ पर ए की जगह कौन है, टी है, और बी की जगह रूट फिफ्टीन। तो फॉर्मूला पुटअप करा तो ये जो वैल्यू मिल जाएगी ये मिल जाएगी T plus root fifteen into T minus root fifteen, है ना, इक्वल टू क्या आ जाएगा, जीरो। यहां से मैं t plus root fifteen equal to zero, t minus root fifteen equal to zero.
यहाँ से t is equal to मिल जाएगा मेरे को माइनस का रूट फिफ्टीन और यहाँ से t is equal to मिल जाएगा प्लस का रूट फिफ्टीन। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ से क्या मिल गया मेरे को, अल्फा और बीटा की वैल्यू मिल गई आसानी से, है ना। यहाँ जो है ये जीरोस मिले हैं तो ये पहला जीरो मैं मानता हूँ रूट फिफ्टीन अल्फा और beta is equal to second zero plus का रूट फिफ्टीन, ठीक है। क्या निकालते, sum of zeros, sum of, sum of zeros मतलब alpha plus beta is equal to minus root fifteen plus root fifteen, कितना हुआ, आंसर आ जाएगा जीरो, एक माइनस का एक प्लस का। Second product of zero, second is product of zero means alpha into beta, है ना, मतलब माइनस रूट फिफ्टीन और दूसरे ब्रैकेट में लिख लीजिए आप प्लस का root fifteen, root root cancel तो बचेगा केवल फिफ्टीन और माइनस का, मतलब माइनस फिफ्टीन आ जाएगा डियर स्टूडेंट्स। क्लियर, ये निकल गया sum of zero. Now verify कर लेते हैं फॉर्मूले से, ठीक है। फॉर्मूले से वेरीफाई करने गया तो मैंने इक्वेशन को लिखा टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन और किससे कंपैरिजन करा, A x square plus B x, है ना, प्लस सी से। जब इससे कंपैरिजन करा तो ए की वैल्यू कैसे मिलेगी, टी के स्क्वायर का प्रोडक्ट मतलब वन, है ना। मैंने क्या बोला था, मिड टर्म बी की वैल्यू जीरो हो जाएगी और C is equal to minus का फिफ्टीन आ जाएगा। कोई दिक्कत? क्या निकालेंगे अपन, sum of, sum of zeros निकालेंगे, मतलब alpha plus beta is equal to minus B upon में ए, यही फॉर्मूला होता है। माइनस बी बोले तो जीरो, है ना, अपॉन में वन, फाइनली आंसर क्या आ जाएगा, जीरो। प्रोडक्ट ऑफ जीरो निकाले यदि, product of zeros, product of zeros मतलब अल्फा इंटू बीटा, फॉर्मूला है डियर स्टूडेंट सी अपॉन में ए, सी की वैल्यू क्या दी है, सी की वैल्यू माइनस का फिफ्टीन अपॉन में ए मतलब वन, आंसर आ जाएगा माइनस का फिफ्टीन। जो पहले आंसर आए थे ये वाले, है ना, सेम आंसर वेरीफाई करने पे अपने को मिल गया। यहाँ से क्लियर हो गया कि जो जीरोज निकले पहले वो करेक्ट है। जो जीरोज निकले वेरीफाई करने से क्या मतलब है कि जो जीरोज पहले अपन ने फाइंड आउट करे वो फॉर्मूले से भी वेरीफाई करे तो वही सही है।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन जो चल रहा है उसका पार्ट नंबर जो था ये फिफ्थ। एक और इम्पोर्टेंट पार्ट है इसका। एक एक क्वेश्चन को पूरा पूरा सॉल्यूशन कराने का मकसद यही है डियर स्टूडेंट्स, इस तरीके का सॉल्यूशन आपको किसी भी चैनल पे या कहीं भी किसी भी प्लेटफॉर्म पर मिलना मुश्किल है, इसलिए मैं एनसीईआरटी का एक एक क्वेश्चन पूरे पूरे तरीके से सॉल्व करा रहा हूँ, है ना। आप लोग बस स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते जाइए, आपका एनसीईआरटी का जो मैथमेटिक्स वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। चलिए question number six, question number six ये दिया है थ्री एक्स का square minus x minus four, clear. Last question ये इस, अ, क्वेश्चन नंबर वन का क्या करे, इसको पहले पुट करे जीरो के इक्वल, थ्री एक्स का square minus x minus four is equal to zero. Mid term को स्प्लिट करे, मिड टर्म को स्प्लिट करे तो ये हो जाएगा थ्री एक्स का स्क्वायर माइनस चार थ्री बारह लाना है, मतलब वापस यहाँ four x plus three x लिख दूँ तो फोर में से थ्री जाएगा, माइनस का वन बचेगा और दोनों का प्रोडक्ट बारह आ भी जाएगा। यहाँ से कॉमन निकाला एक्स तो यहाँ बचा थ्री एक्स माइनस फोर, है ना। यहाँ से कॉमन निकाला वन तो यहाँ बचा three x minus four is equal to zero. दोनों में से यदि टर्म कॉमन निकल रही तो वो निकल रही थ्री एक्स माइनस फोर, है ना, और यहाँ बचा है x plus one is equal to zero. ठीक है, यहाँ से x को ये थ्री एक्स माइनस फोर को जीरो के इक्वल पुट कर दिया और x प्लस वन को भी जीरो के इक्वल पुट कर दिया, तो यहाँ से आंसर आ जाएगा x is equal to four by three, है ना, और यहाँ से x is equal to minus का वन। माय डियर स्टूडेंट्स, ये जो x की वैल्यू आई इनको अपन क्या बोलते हैं, जीरोस, और जीरोस को नाम देते हैं अल्फा और बीटा। बीटा हो जाएगा यहाँ पर माइनस का वन, क्लियर। चलिए नाउ चेक करें सम ऑफ जीरो निकाले, sum of zero, sum of zero मतलब alpha plus beta, alpha plus beta मतलब four by three minus one, है ना। चेक करा answer four by three minus one, ये आ जाएगा वन बाई थर्ड। सेकेंड निकाला प्रोडक्ट ऑफ जीरो, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस मतलब alpha into beta means four by three into one, answer आ जाएगा यहाँ पर फोर बाई थ्री। ठीक है, चलिए अब वेरीफाई करना है इसको। वेरीफाई करें फॉर्मूले से कि आंसर यही आ रहा है क्या, है ना। कंपैरिजन करेंगे इस इक्वेशन को, थ्री एक्स का square minus x minus four, इसको कंपेयर करेंगे एक्स का square plus b x plus c is equal to c is equal to zero से। तो यहाँ ए की वैल्यू क्या हो जाएगी थ्री, बी की वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस का वन, एंड सी की वैल्यू हो जाएगी माइनस का फोर। ठीक है, सी की वैल्यू हो जाएगी माइनस का फोर। माय डियर स्टूडेंट, यहाँ देखिए sum of zeros, sum of zeros, sum of zeros मतलब अल्फा प्लस बीटा। फॉर्मूला होता है माइनस सी अपॉन में ए। सी की वैल्यू देखे तो यहाँ कितनी है, माइनस और माइनस फोर अपॉन में ए मतलब थ्री, मतलब फोर बाय थ्री। क्लियर, ये हो गया आपका सम ऑफ सी अपॉन ए नहीं होता एक्चुअल में, माइनस बी अपॉन ए होता डियर, तो ये हो गया वन, तो ये वन बाई थर्ड होगा आंसर, है ना। प्रोडक्ट ऑफ जीरो होता है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस मतलब alpha into beta, alpha into beta मतलब सी अपॉन में ए। सी की वैल्यू है माइनस फोर अपॉन में ए है थ्री, आंसर आ गया माइनस फोर बाई थ्री। पहले भी अपन निकाल चुके हैं। देखिए जब प्रोडक्ट ऑफ जीरो निकाला डियर स्टूडेंट्स, है ना, तो यहाँ माइनस का वन था, ध्यान से देखिए ये माइनस फोर बाई थ्री आएगा, इतना करेक्शन कर लीजिएगा। ठीक है, तो आपको मैंने जो एक्सरसाइज 2.2 का क्वेश्चन नंबर 1 पूरा कंप्लीट करके बताया। ठीक है, इसके आगे अपन नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे।